एस्टर योगी पहला एस्टरोजर कंसलिटेशन सेर्फ और सेर्फ एक रुपे में अभी डाउनलोड करें ओम नमस्षिभाय नमस्कार स्वागत आप सभी का एस्टर योगी के हिंदी यूटिब चनल में बिजनस में आज कितना होगा प्राफिट हेल्थ के लिए कैसा रहेगा आज कदर क्या मिलेगी आपको अपनी मंचाही नौकरी या होगी आपकी अपनी पार्टनर से मलगार ऐसे हल सवाल के जवाब पाने के लिए अभी डाउनलोड करें एस्टर योगी है और पाएं सिर्फ ए जार मास भाद्रप्रद है पक्ष कृष्ण पक्ष रितू बढशा रित्व है आज चतुर्थ्य दिथी रात नौव बचकर एक मिनट तक रहेगी इसके बाद शूल योग रहेगा आज चंद्रमा मीन राशी में गोचर करेंगे इस समय सूर्य कर्ग राशी में गोचर कर रह अगर सूर्य उदय की बाद करें तो आज सूर्य सुबाश्य बच कर 50 मिनट पर होगा और अगर हम सुर्यास की बाद करें सूर्यास 7 बचकर एक मिनट पर होगा चंद्रमा मीनट तक होगा चलिए इसके बाद जान लेते हैं. आज के शूब महुरत की बारे में तो आज अभी जीत बॉरत ग्यारा बचकर 69 मिनट से शुरू होकर 12 बचकर 52 मिनट तक रहेगा अग बात कर लेते हैं रहुकाल की जिस समय किसी भी शूपकाने को करना वर्जित माना गया है और आज रहुकाल सुबह 7 बचकर 39 मिनट से शुरू होकर सुबह 9 बचकर 8 म में मिलेगी काफी ग्रोथ मेश राशी आज आप अच्छा महसूस करेंगे किसी प्रतियोगिता में पास हो सकते हैं आपके हरसुप स्वभाव का आपके आजपास के लोगों पर स्थाई प्रभाव पढ़ेगा लव लाइफ में कबात करें तो आज का दिनात के लिए शुब से काम लेना होगा फाइनाइस में जब घर खरतने का फैसला कर सकते हैं बहुत दिनों से इसकी सोच रहे था जो गड़ी आ गई है हेल्ट में अपनी बिमारी को दूर करने के लिए आप तरह तरह के नुस्ख्य अपनाएंगे खुद पर भरोसा रखें भुरा आपके लिए लखी कालर है सुबह दस बैसे बारा बजे के बीच का समय शुब है अब का सामाजिक जीवन अच्छा रहेंगा आप बहुत अच्छे मूर में रहेंगे बहार जाना और नए लोगों से मिलना आसान रहेगा आपके प्रियेजनों के साथ समय बिताने का इससे बहतर तरीका क् किसी और चीज के लिए समय ही नहीं होगा आप अपने व्यक्तिकत और पेशिवर जीवन में अच्छी तरह से बैलंस बनाकर काम कर सकते हैं लव लाइफ की बात करें तो अपनी हिच्छाओं पर बेतहाशा पैसा लुटाएंगे आज आपका मन ऐसा कुछ भी करने को तयार है जो आपको और आपके पार्टनर को खुशियां दे आप दोने एक दूसरे के साथ ज्यादा समय बिता सकते हैं आज के दर आप अपने साथी के लिए कुछ भी तौफे जरूर खरे देंगे करियर में आपको वेबसाइक संबंद कायम किया था उसके दोर आपको एक अच्छा आपसर मिल सकता है आज करियर के लिए हाथ से अच्छा दिन रहेगा फाइनायस में आप किसी लोन के लिए आवेदन करने की सोचना है तब आज का गनाब के लिए अच्छा है सभी काविजों को सही तरीके से जमा करें हेल्थ में आज कमर से रिलेटेड किसी भी तरह की आपके लिए लगी का लड़ है अब तुम नाशी आज का दिन आपके लिए अच्छा होगा अब ध्यान के इंद्रित करके काम करें आप खुद का आंकलन कर सकते हैं देखें आपके जीवन में क्या गलत हो रहा है और आप इसे कैसे ठीक कर सकते हैं खुद पर ध्यान के प्रविट्टी आपको उनसे जरूर मिलाएगा आपके लिए अच्छा साबित होगा त्यूंकि यहां पर आपके परिवार वाले मौचूद होंगे करियर में कोई अधिकारी आपके करियर के लिए नया काम करेगा आपके काम से आपके कुछ उच अधिकारी खुश है और अगर करिदने का विचार भी बन सकता है खुद के रहने के लिए नहीं तो कम से कम निवेश का ख्याल से ही नई संपत्ती करिदने का मन बनेगा है अजब पुरानी चोटों और दर्द गुठी करने के कोशिश करेंगे शाम चार बैसे छे बज़े के बीच का समय लखी है और पर ध्यान के द्रद कर सकते हैं आपको अच्छा मैसूस होगा लव लाइफ की बात करें तो आप एंट्रेटेन्मेंट के लिए कुछ रुपए खरच कर सकते हैं आपकर रिष्टे में प्यार बना रहेंगा आप कुछ नया सूचें करियर में इस समय आप खुद को अपने ऑ विचार को किसी विशेश रूप से प्रभावित कर सकते हैं आपके द्वारा की गए इस प्रयास के लिए आपको सम्मानित किया जा सकता है हेल्थ में आज आप महसूस करेंगे कि कोई दर्द या जोड़ों की दर्द की परिशानी आज के दिन भरी रहेगी साथ ही गयान भी कर सकते हैं और वैसे आपकी सिवत ठीक रहेगी दोपेर ढ़ाई वाई से पांच बज़े के बीच का समय लखी है और सी ग्रीन आपके लिए लखी कलर है सिंग राशी आप एक नई जीवन चैली के लिए प्रतिबंध होगे आप नई समस्या आपके कुछ दूर हो जाएंगी और आप थोड़ा सा भाव भी हो सकते हैं आप नई दिशा में आगे बढ़कर थोड़ा काम भी कर सकते हैं लव लाइफ की बात करें तो आपने से जो लोग भी अपने विवा के लिए अपने परिवार वालों को मनाने में लगे हुआ हैं तो उनके लिए आज का दिन मुश्किलों से भरा हो सकता है आज आपको थोड़ा सा सबर रखना चाहिए अगर आपके लिए महत्यपून है और अपने से बिल्कुल सही समय है फाइनास में आपको बिजिनस और फाइनास में लाब मिलेगा एल्थ मैं जब खुशकबरी मिलने से आपकी सियात और मनग खुश होड़ाएगा कोई खुशकबरी में आपको मिल सकती है तो फैर चार बच कर 20 मिनट से 6 बजे के बीच का समय लखी है और पीला आपके लिए लखी कलर है कन्य राशी मीन राशी में चंद्रमा के गोचर के करण आप एक अच्छी स्थिति में है आपको इस समय अच्छा महसूस वकर जिस अधिकार को पाने के लिए अपने इतनी मेनत की है उसे व्यर्धन ना जाने दे लव लाइफ में अगर आप असे इनल हैं और प्यार की तलाश कर रहे हैं तो हो सकता है आपको इस तरीके से कोई साथी भी मिल सकता है आप कुछ अलग तनकी परिस्थितियों के लिए तयार रहे इसके लिए आपको अधिक गंवीर होने की जरुरत बिल्कुल भी नहीं है करियर में आज आपका अपने काम को लेकर आत्मविश्वास बना रहेगा आपकी कारेले में कुछ समस्यां को सुलजाने के आपकी शंता को आपके बॉस को भी पसंद आएगी अगर आज आपके काम में कुछ बदलाव हो रहे हैं तो उसे स्विकार करने को तयार रहे फाइनाइस में अज़ अपनी गाड़ी बेचने के अगर सोच रहे हैं तो योजनाभी के लिए डाल दे आज का दिन फाइने वाला नहीं है हेल्थ में आज दर्द की वाई से आपको थोड़ी सी परिशानी हो सकती है हो सकता है आज आव व्याम भी ठीक से ना कर पाए दो फैर तीन वाई से साड़े चार बजे के बीच का समया आपके लिए बड़ा ही लगी है और पीला आपके लिए शुब है तुल्ला राशी आज आप ज्यादा काम कर सकते हैं आप किसी की तरफ अट्रैक्ट हो सकते हैं आप ज्यादा ध्यान के इंद्रत करके काम कर पाएंगे छोटी से समस्या को हल करने में मदद करेगी लव लाइफ की बाग करें तो आप जिस इंसान से प्यार करते हैं और शाली करना चाहते हैं उस इंसान की तरफ से आपको अटेंशन मिलना शुरूर हो जाएगा आपके सामने अपने दिल की बात रख सकते हैं परेशान होने की जुरत नहीं है करियर में आज किसी बत की दाविदारी के लिए शुप समय है अब जहां पहुंचना चाहते हैं उसे पाने के लिए कोई कसर ना चुड़े अगर आप सरकारी नौकरी करते हैं तो हो सकता है आज आपको कोई कॉंट्राक्ट पाने के लिए किसी से जगणा भी करना पड़े फाइनेंस में आज कमाई से ज़्यादा खर्चे के संकेत दिखाई दे रहे हैं और हेल्थ में अगरम बात करें करण आज आप काफी अच्छा मैसूस करेंगे जो कि अच्छी बात है कम तनाव से ब्लड प्रेशन भी कम ही रहता है इसे आपकी सेयत को फाइदा होगा शाम पांच बाइस से छे बजे के बीच का समय अच्छा है विजेंटा अपके लिए लखी कलर है मीन राशी में चंदरमा के गोचर के करण आपको अच्छा मैसूस होगा खुद को दूसरों के विजारों से प्रभावित नहीं होना चाहिए उन लोगों से साथान भें जापको परेशान करते हैं खुद पर भरोसा रगना चाहिए लव लाइफ में आज का दिन बहुत अच्छा नाय होगा क्योंकि आपके पता लाएगा कि आप जिस व्यक्ति को पसंद करते हैं उसके आपके परिवार वाले पसंद नहीं करते हैं अपने परिवार के सदस्यों को इस रिष्टे के लिए मनाने की थोड़ी से कोशिश करें करियर में आज आपके बहुत आपका साथ जरूर देंगे अपने सभी संबंदू का फायदा उठाते हुए आप अपने सभी रुखे हुए काम को पूरा कर लीजिए फाइलैंस में आज अपनी गाड़ी बेचने का मन बना रहे हैं तो उसे बेच देने के लिए आज का दिन बड़ा ही अच्छा है आज बड़े लेंदेन भी आप कर पाएंगे हेल्थ में आज आज आप बड़े अच्छे मूर में रहेंगे अगर आप किसी परिशानी में हैं तो जल्दी उस परिशानी से आपको निजात मिल जाएगी अगर आपके लिए लखी कलर है बभाएर डेड़ बड़े से तीन बज़े के बीच का समय आपके लिए बड़ा ही लखी है दन्वराशी आपके साथ अच्छी चीज़े होंगी आपको मेहत्रपून काम पहले करना चाहिए आपके बरिश्ट और सहकर में आपके कठिन प्रियास को नोटिस करेंगे आपकी आए में वृद्धी हो सकती है आप एक अच्छे लेकख है इसलिए आज ये कुछ अलता से काम कर सकते हैं लवलाइफ की बाग करें तो आज आज आप किसी तरफ अट्रैक्ट हो सकते हैं सही तरीके से सिच्चुशन को संभाल लेंगे आप इस वक्ति से तुमाद दूर करने का प्रयास करें कोई भी नई शुरुवात करने से पहले आप एक बार इस बारे में सूच लें कि आप इस नए रिस्तिय के शुरुवात आफिर क्यों कर रहे हैं करीर में आज आपको अपने निड़ने को लेकर अपने सहकर्मियों का सहीयोग मिलेगा आपके बॉस भी आपकी तरफ होंगे आप अपने काम को लेकर आगी बढ़ सकते हैं फाइनेस में आज नया घर खरीदने का इरादा बन सकता है पुराने घर को भी सजाएं सवार ताकि कुछ बदलाव का एहसास हो सके हेल्थ में आज आप पॉसिटिव फिल करेंगे आपको जोड़ोत के दर्थ से आराम भी मिलेगा बभैर दो बचकर पंदरा मिनट से साड़े तीन बज़े के बीच का समय लाकी है और पीच आपके लिए लाकी कलर है मकर राशी आज का दिन आपके लिए बड़ा ही शांदार रहेगा आपकी आई में वृद्धी होगी आपके कड़ी मेहनत के लिए आपको गिफ्ट भी मिलेगा ओफिस में इंक्रिमेंट भी हो सकता है और आपको बोनस भी मिल सकता है लग लाइट के अगर हम बात करें आपने प्रेमी के साथ एक लंबे से रिष्टे में है लेगिन अभी भी आप लोगों के रिष्टे में वही नया पन है आपका रिष्टा काफी मजबूत है इसलिए आपको अपने साथी को अपने दिल की बात कहने में बिलकुल भी नहीं गबराना चाहिए करियर में आज आप किजी महत्रपून स्थान पर जा सकते हैं आप अपनी नित्तित्रू कुछ अलता को बढ़ाने के लिए कि और क्या कर सकते हैं इसके बारे में सोचें इसके लाग को और जारा जिम्मेदारे लेने के लिए भी तैयार रहना चाहिए। फाइनाइस में इस समय आपकी प्रॉपटी खराब हो सकती है। आज आपका खर्चा भी ज्यादा हो सकता है। हेल्थ में आज आप महसूस करेंगे कि आपका द्रिण निश्चय और दिमाग आपको कुछ बिमारी उसे उभारने में काफी सहाय करहा है। शाम चारवे से पांच बज़े के बीच का समय लखी है और पीला आपके लिए लखी कलर है। कुमराशी मीन राशी में चंद्रमा के कोचर के कारण आप अपना मूड ठीक रखें। आज सोच समझकर ही बात करें। अपनी फीलिंग्स को कंट्रोल में रखें अपने परिवार के साथ हैं। आज आप अच्छा समय बिता पाएंगे। अगर आपको काम में कुछ कठे नाइयां आई हैं तो अपने परसनल और प्रोफेशनल जीवन में अच्छा मैसूस करेंगे। अपने परिवार और दोस्तों के साथ समय बिता सकते हैं। लव लाइफ की बात करें अपने प्रेमी की साथ किसी चोटी मोटी बात पर खादू की बात में ना पढ़ें। इसे आप दोनों के रिष्टे में तनाव पैदा हो सकता है। इसकी बिलकुल भी जरूत नहीं है। आप दोनों के रिष्टे के लिए ठीक नहीं होगा। से विचार कर लेना चाहिए आज अपने प्रोफेशन में किसी भी बालत में खुद को धाल लेने के करण आज आप फायदे में रहने बाले हैं आपके काम को मोटिवेशन और आपको आर्थिक लाव के संकेत हैं हेल्थ में अपने करियर को लेकर ठोड़े परिशान रहेंगे ज लोग और ध्यान करें शान चार बई से पांच बज़े के मीच का समय लखी है और निला आपके लिए लखी है मीन दाशी आपका मूड अच्छा आएगा पॉजिटिविटी के साथ काम कर सकते हैं लव लाइफ की बात करें तो भली आप अकेले हो या किसी रिष्टे में हो आज आपके सभी जगाओं पर बस प्रीम ही नज़र आएगा करियर में अगर आप इस समय बेरुजगार है तो आपको अच्छी नौकरी मिल सकती है फाइनस में जो लोग किराय की घर में रहे हैं उनके अपने घर का सपना स्थाकार होने जा रहा है हेल्थ में आज आपको बिचलित रहेंगे शांती से काम लेड़ कारण सोचें और इसक चुब महरत राशिवलारी से संबंदत या व्यक्तिकत परामर्श लेना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पर दिखाये जारे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं या फिर आज ही डाउनलोड करें एस्टर योगी यार्ट गूगल प्ले स्टोर यार्ट आयो एस्टोर से और पाएं समधान एडिया के बेस्ट जोति साचारें से एस्टर योगी पहना एस्टर आज़र कंसल्टेशन सेर्फ और सेर्फ एक रुपे में अभी डाउनलोड करें